Hello my dear young viewers, my dear नन्हे नन्हे स्कॉलर्स और मेरे छोटे छोटे दोस्तों, क्या कर रही हैं आप और कैसी चल रही है पढ़ाई? यूटी अच्छे हुए आपके? मार्क्स अच्छे आ गए इंग्लिश में? अब इसके बाद हनी सकल के बाद में आपकी पूर्वी शुरू होगी और इसके लिए बेटा तैयार हो जाओ। Hello, how are you my young viewers, मेरे नन्हे नन्हे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Okay, now you are most welcome in Naayab Thoughts In English and myself Renu, आपकी टीचर रेनू इज here. और आज हम करने जा रहे हैं class six English Poorvi unit number three. आपको पता है NURTURING NATURE। Nurturing का मतलब क्या होता है? पालन पोषण करने वाली प्रकृति। देखिए नर्चरिंग में भी एन एन दोनों वर्ड एन से शुरू है ना, तो इस नाम के अंदर भी क्या है? एलिट्रेशन, अनुप्रास अलंकार है ना। तो यहाँ पर एलिट्रेशन पोएटिक डिवाइस है। तो यूनिट थ्री है NURTURING NATURE और इसके तीन पार्ट्स हैं, जिसका फर्स्ट चैप्टर है नीम बाबा। कितना प्यारा नाम है नीम, जो कि एक वृक्ष होता है, हम उसे बाबा कहकर बुला रहे हैं। बाबा कहना कितना अपनापन सा लगता है ना, है ना। तो हम इसके करने जा रहे हैं question and answer plus exercise complete solution आपको दूंगी। देखिए मेरे वीडियो आने में थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि मुझे इसे सॉल्व करना पड़ता है, उसके बाद कट पेस्ट करना पड़ता है, फिर आंसर जो है अपने आप करने पड़ते हैं और फिर उसके बाद में इसमें टाइप करके एडिट करना पड़ता है। ओके, तो इसलिए थोड़ा टाइम लगता है। Now let us do these activities before we read. A tree is useful to us in many ways. वृक्ष जो होते हैं हमारे लिए बहुत तरह से यूजफुल होते हैं, लाभकारी होते हैं। Mention some of these uses. इसके कुछ यूजेस को आप, uh, जो है वो मेंशन किया है हमने। Write them in a picture given below. ये जो पिक्चर दी है ना वृक्ष के अंदर, और उसके बाद में उसके बाद उसके, uh, uh, कुछ जो है वो जगहें बबल्स दिए हुए हैं, तो उनको फिल करना है। नाउ पहला दिया हुआ some parts of trees are used in preparing medicine, और ट्री के कुछ कुछ भाग हैं जिनसे जो दवाइयां बनाने के काम आती हैं। नाउ नेक्स्ट है it is use to make furniture. ये फर्नीचर बनाने के काम आता है। It helps in preventing soil erosion. और सॉइल इरोजन क्या होता है? जब बाढ़ इत्यादि आती है तो मिट्टी की जो सबसे ऊपर की परत उपजाऊ परत होती है, बाढ़ का पानी उसे बहा कर ले जाता है। लेकिन अगर वृक्ष ज्यादा होते हैं ना बेटा, तो वृक्ष की जड़ें जो फर्टाइल उपजाऊ मिट्टी होती है उसे पकड़े रहती हैं, उसे बहने नहीं देती। इसीलिए कहते हैं पेड़ उगाओ। तो ये हमें वृक्ष जो हैं सॉइल इरोजन से हमें बचाते हैं, मिट्टी के कटाव से बचाते हैं। It give shelter and shade, और ये हमें आश्रय देते हैं, रहने का ठिकाना देते हैं और छाया देते हैं, है ना। गांव में जाओगे ना, किसी पेड़ के नीचे बैठोगे, इतनी ठंडी हवा लगती है ना कि आपका जो मन है वो इलेटेड हो जाएगा, डिलाइटेड हो जाएगा ना। <clears throat> Neem is a common tree in our country. नीम हमारे देश में एक बहुत ही ज्यादा सामान्य वृक्ष है। Discuss in groups of four, चार के समूह में डिस्कस करो। And fill column A and B with what you know, और आप कॉलम ए और बी भरो, क्या आप जानते हैं नीम ट्री के बारे में और क्या जानना चाहते हैं। तो पहले कॉलम में है कि आप क्या जानते हैं। आप पहले कॉलम में आप जानते हैं कि neem leaves are used in medicine, नीम की पत्तियों की दवाई बनाई जाती है। Neem oil is used as a natural pesticide, नीम का जो तेल होता है वो प्राकृतिक उर्वरक बनाने के काम में आता है। पेस्टिसाइड क्या होते हैं? जो पेस्ट होते हैं, जर्म्स होते हैं, वो कीड़े मकोड़े होते हैं, उन्हें मारने के काम में आता है। Powder of neem seeds stop breeding, stops breeding mosquitoes, termites etcetera. और नीम की बीजों का जो पाउडर होता है ना, वो मच्छरों को, दीमकों को पनपने से रोकता है। Neem bark is used in making cosmetic products. और नीम की जो छाल होती है ना, छाल क्या होती है, जो पेड़ का तना होता है ना, उसके ऊपर से जो उतारा जाता है, जो उसकी स्किन टाइप उतारी जाती है, उससे बहुत सारे प्रास-, अ, कृत्रिम प्रसाधन, सौंदर्य प्रसाधन बनते हैं। कॉस्मेटिक तो आपको पता है ना, क्रीम हुई और ऑयल हुआ या सर में लगाने का तेल हुआ या और कोई क्रीम हुई, तो ये सब बनती हैं। Okay, now how can you compare neem leaves with modern antibiotics? आप जो है नीम को कैसे कंपेयर करेंगे? यहाँ पर चार देखिए क्वेश्चंस आए, इनके आंसर देखिए। जस्ट अ मिनट, इसके आंसर आए। यस now, अब आप देख सकते हैं यहाँ पर आ, क्या आप जानना चाहते हैं, क्या जानना चाहते हैं आप? How can you compare neem leaves with modern antibiotics? आप नीम की पत्तियों को जो मॉडर्न दवाइयाँ हैं, आधुनिक दवाइयों के साथ कैसे कंपेयर करेंगे? How are neem leaves beneficial for crops? नीम की पत्तियाँ फसलों के लिए कैसे लाभकारी हैं? How can we stop breeding of other insects through neem leaves powder? और आप बाकी के जो कीड़े मकोड़े होते हैं नीम की पत्तियों के पाउडर से उन्हें पनपने से कैसे रोकेंगे? Describe the process of extracting neem oil. Neem oil को निकालने का जो तरीका होता है उसे बताएँ। Now let us know our neem. आइए अपने नीम के बारे में जानें। इसका कॉमन नेम है नीम, और ये किसने दिया? ईरानियों ने, ईरानियंस। पीरियड ऑफ बर्थ और इनका जन्म कब हुआ? मिलियन अरब ago, million of years ago, बहुत लाखों अरबों खरबों अरब, अरबों साल पहले। बोर्न एट, कहाँ इनका जन्म हुआ? नॉर्थ इंडिया में या म्यांमार, जिसे बर्मा भी कहते हैं।
फाउंड इन कहाँ पाया जाता है? एशियन और अफ्रीकन कंट्रीज में और अमेरिका में भी पाया जाता है। कॉमन नेम क्या है? निम, लिम्बा, निमोरी, निम्बे, निमो, है ना। Now names given by scientist, यहाँ देखिए जगह नहीं थी तो मैंने यहाँ नीचे दे दिया। वैज्ञानिकों ने इसे क्या नाम दिया है? बिटर ग्रेस ऑफ गॉड, कड़वा भगवान का वरदान, नेचर्स गिफ्ट टू मैन, और प्रकृति का उपहार मनुष्य को। नेम्स गिवन बाय अदर्स, और दूसरे लोगों ने क्या नाम दिया है? Magic tree, the tree of the twentieth century, बीसवीं शताब्दी का वृक्ष। Now let us discuss how is neem useful to farmers. नीम जो है वो किसानों के लिए उपयोगी कैसे है? यहाँ पे आइए देखिए, It is useful for farmers, ये किसानों के लिए लाभकारी है। The powder of neem seeds is mixed in water, नीम की बीजों का जो पाउडर होता है वो पानी में मिलाया जाता है एंड स्प्रेड ऑन प्लांट्स, और पौधों पर और वृक्षों पर छिड़का जाता है। It saved from locust, locust मैंने आपको बताया टिड्डियाँ होती हैं जो फसलों को खा जाती हैं, तो ये जो होता है छिड़काव ये टिड्डियों से बचाता है फसलों को। It is used in rice fields, और ये चावलों के मैदान में भी प्रयोग किया जाता है। It stops mosquitoes breeding and increase crop yielding, और ये मच्छरों को पनपने से रोकता है और फसलों की उन्नति को, फसलों को बढ़ने में सहायता करता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Mention some of the uses of the neem tree, of the neem tree, neem tree के बाकी के यूजेस, बाकी के प्रयोग बताइए। Neem tree is very useful, neem tree बहुत उपयोगी है। Neem seeds powder is added to the stored grains, और नीम की बीजों का जो पाउडर है वो जो हम अनाज के गोदाम होते हैं उनमें हम जोड़ सकते हैं। Neem oil is used to make soaps and toothpaste. यहाँ पे बेटा टूथ के साथ पेस्ट भी आएगा बच्चे, आ, बड़ी आ, उससे मैं लिखना भूल गई हूँ, यहाँ पेस्ट आएगा, ओके, ये पेस्ट, ठीक है। तो नीम का जो ऑयल है उससे साबुन और टूथपेस्ट भी बनता है। Neem wood furniture is not eaten by termites. Neem wood की जो फर्नीचर बनती है, नीम की लकड़ी की जो फर्नीचर बनती है ना, वो उसे दीमक नहीं खा पाते। It purifies the air, और ये हवा को शुद्ध करती है। नाउ देखिए, complete the following sentences. Yes, now complete करिए नीचे दिए हुए सेंटेंसेस को। The old man asked Amber, देखिए यहाँ पर बूढ़े नीम बाबा हैं और एम्बर की बात हो रही है ना।
जो ओल्ड मैन है एम्बर से पूछते हैं to call him Neem Baba because जो ओल्ड मैन है वो जो है एम, एम्बर से कहते हैं to call him Neem Baba कि उन्हें वो नीम बाबा कहकर बुलाए, क्योंकि क्यों नीम बाबा कहकर बुलाए? He was very old and she played in shade in his shade in her childhood, क्योंकि वे बहुत बूढ़े थे और एम्बर बचपन में उनकी छाया में खेलती थी। अब नेक्स्ट आइए आप, which parts of the neem tree are used to make medicines? Neem tree के कौन से भाग जो हैं दवाइयां बनाने के काम आते हैं? तो कौन कौन से पार्ट्स हैं बेटा ये जो दवाइयां बनाने के काम आते हैं? देखिए आप यहाँ पर आइए, यहाँ एक जस्ट अ मिनट, इंसेक्ट्स, कौन कौन से पार्ट्स हैं इनके जो कि जो है वो दवाइयां बनाने के काम आते हैं? जस्ट अ मिनट बच्चे, लग रहा है इसका आंसर I have forgotten, मैं भूल गई हूँ इसका आंसर लिखने में। आ, देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, नहीं देखिए हम यहाँ पे एक मिनट, थोड़ी सी मुझसे थोड़ी मिस्टेक हो गई है। देखिए यहाँ पर जो आ, ये जो इसके ब्लैंक है ना, पहले इसका आंसर ले लीजिए आप, ठीक है ना, ब्लैंक का आंसर ले लीजिए। हमने mention some of the uses of the neem tree हो गया, complete the following sentences. The old man asked Amber to call him Neem Baba because old man ने एम्बर से कहा कि वो उन्हें नीम बाबा बुलाए। क्यों नीम बाबा बुलाए? Because he was very old, क्योंकि वो बहुत ज्यादा बूढ़े हैं और साथ साथ में वो उनकी शेड में भी खेली है। नाउ <clears throat> देखिए अब इसमें मैं एक आंसर देना ना आपको बच्चों भूल गई हूँ। Mention some of the uses of neem tree, यहाँ नीम ट्री के यूजेस भी मैंने आपको दे दिए हैं। Let us think and reflect आ जाइए। Let us think and reflect में देखिए पहले यहाँ पर you just read about the neem tree, write any two facts that surprise you the most. और आपने नीम ट्री के बारे में पढ़ा है, कोई दो बताइए सच्चाइयां जो कि बहुत ज्यादा सरप्राइजिंग वाली हैं। The old man asked Amber to call him Neem Baba because जो ओल्ड मैन है एम्बर को कहते हैं नीम बाबा, एम्बर को कहते हैं ओल्ड मैन कि उन्हें नीम बाबा कहकर बुलाइए because क्योंकि वो बहुत ओल्ड है और इसके साथ साथ एम्बर उनकी छाया में भी खेली है। Now next है नंबर टू है neem seeds protects crop from. नीम की जो बीजों का पाउडर है वो हमें किससे बचाता है? वो हमें बचाता है इंसेक्ट से, कीड़े मकोड़ों से, लोकस्ट से, टिड्डियों से, टर्माइट से। टर्माइट क्या होते हैं? दीमकों से बचाता है। Now see Dash is a cost effective method to stop mosquitoes from breeding in a stagnant water. और साथ साथ में बहुत ही कम कीमत में एक तरीका है जिससे कि मच्छरों को ठहरे हुए पानी में मच्छरों को पनपने से रोकने के लिए एक बहुत ही कम कीमत का एक तरीका है। सी आ जाता है। और क्या तरीका है? Mixing the powder of neem seeds. अगर हम ठहरे पानी में नीम की बीजों का पाउडर मिला दें तो उसमें मच्छर नहीं पनपेंगे। Now DIA, one reason why doctors advise us to use neem leaves for someone suffering from measles is, और एक क्या कारण है कि डॉक्टर क्यों सलाह देती हैं नीम की पत्तियों का यूज करने के लिए उन लोगों के लिए जो कि मीजल्स, मीजल्स क्या होते हैं, चिकन पॉक्स वगैरह जो होती हैं, जिन्हें आप छोटी माता बड़ी माता वगैरह ये सब ये कहती हैं। अगर कोई इससे सफर कर रहा हो, परेशान हो, तो डॉक्टर कहती हैं कि उनके बेड के आसपास नीम लीफ को रख दो। तो नीम लीव्स डिस्ट्रॉय जर्म्स, क्योंकि जो नीम की पत्तियाँ होती हैं ये जर्म्स को मार देती हैं। ठीक है ना, हमें नुकसान करने वाले जीवों को मार देती हैं। अब देखिए आइए, बिल्कुल ठीक ठीक मैंने दिए हुए हैं, थोड़ा कंफ्यूज हो गई थी मैं। Number three, why can Neem Baba not remember the year when he was born? Neem Baba को याद क्यों नहीं आ रहा था वो वर्ष की वह कब पैदा हुए थे? Neem Baba can not remember the year when he was born. Neem Baba को याद ही नहीं आ सब पा रहा था कि वह कब जन्मे थे। Because he was very old, क्योंकि वो बहुत बूढ़े हैं। He was born millions of years ago, और वह अरबों खरबों साल पहले पैदा हुए थे। It was long span of time, ये बहुत लंबा समय था। So it was difficult to recall the exact year, और इसीलिए बड़ा मुश्किल था उचित बिल्कुल सही वर्ष को पहचानना। नंबर फोर, देखिए आइए, which parts of the neem tree are used to make medicine, और कौन से भाग हैं नीम ट्री के जो कि दवाइयाँ बनाने के काम आते हैं। Different parts of the tree are used to make medicine. अलग अलग भाग हैं पेड़ों के जो दवाइयाँ बनाने के काम आते हैं। These are वे हैं लीव्स पत्तियाँ, बार्क छाल, फ्लावर्स फूल, फ्रूट्स फल एंड रूट्स और इसकी जड़ें। Now let us learn, study these words from the text. देखिए वर्ड्स दिए हुए हैं, something, well known, childhood, neem oil, grandmother, well trained, cleanliness, parting. देखिए इसके बीच में हाइफन आया है, seed powder and thought provoking. Thought provoking के बीच में हाइफन आया है। हाइफन जानते हैं ना आप क्या होता है, एक छोटा सा डैश होता है ना, डैश बड़ा होता है, हाइफन छोटा होता है। Now put the compound words given below in their trees. ये जो ये सारे के सारे कंपाउंड वर्ड्स हैं। कंपाउंड वर्ड्स क्या होते हैं? The combination of two words, चाहे वो एक साथ इकट्ठे हो चाहे अलग अलग हो। देखिए इकट्ठे हैं समथिंग, दो वर्ड है ना, सम और थिंग। वेल नोन अलग अलग है लेकिन एक ही वर्ड है। चाइल्डहुड, चाइल्ड और हुड अलग अलग है। नीम ऑयल एक ही वर्ड है पर अलग अलग है। नाउ अब देखिए यहाँ पर open compound words, तीन तरह के कंपाउंड वर्ड्स हो गए। एक होते हैं ओपन। ओपन का मतलब होता है स्पेसेस बिटवीन द वर्ड्स, जिन वर्ड्स के बीच में स्पेस होता है, स्पेस होता है, जैसे कि ऊपर देखिए वेल नोन, हम यहाँ देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे वेल नोन वर्ड तो ये एक ही है ना, यहाँ बीच में स्पेस है, है ना, तो ये है open compound words. Closed compound words क्या होता है, जिनके बीच में होते तो दो वर्ड हैं वो, लेकिन उनके बीच में कोई स्पेस नहीं होता। ये देखिए चाइल्डहुड, चाइल्ड और हुड अलग अलग है ना, लेकिन एक साथ लिखा हुआ है ये, तो ये है closed compound words. Hyphenated compound words, hyphenated compound words कौन से होते हैं, जिनके बीच में हाइफन होता है, जैसे क्लीनलीनेस पार्टिंग, थॉट प्रोवोकिंग। मैंने और भी बहुत सारे पीछे दिए हुए हैं, आप उन्हें अलग अलग करके खुद देखना। ओके नाउ अब देखिए, आइए हम ऐड करते हैं। देखिए यहाँ जगह नहीं थी ना, तो ओपन कंपाउंड वर्ड्स कौन कौन से हुए, ओपन कंपाउंड के अंदर कौन से होते हैं, जिनके बीच में जगह होती है। Neem oil, well known, seed powder, well trained. Closed कौन से होते हैं, क्लोज्ड वर्ड्स होते हैं। क्लोज्ड वर्ड्स देखिए यहाँ पर, जस्ट अ मिनट, क्लोज वर्ड्स को मैं लिखना भूल गई हूँ बेटा, आप प्लीज यहाँ पे देख लीजिए। क्लोज कौन कौन से हैं, इट इज क्लोज्ड हैं समथिंग, मैं उसके आगे सी लिख रही हूँ, ठीक है, मैं उसके आगे जस्ट अ मिनट देखिए थोड़ा, अ, ये देखिए यहाँ पर क्लोज्ड कौन से हैं, समथिंग, मैं सी लिख दिया मैंने इसके आगे। और कौन से हैं आप बताइए, चाइल्डहुड, ये भी सी लिख दिया मैंने इसके आगे, क्लोज्ड है ये। ग्रैंड मदर भी क्लोज्ड है ये, ठीक है, और कोई सा क्लोज्ड नहीं है ना। हाइफनेटेड में कौन कौन से हैं, क्लीनलीनेस पार्टिंग और थॉट प्रोवोकिंग। ओके नाउ आ जाइए, अब देखिए मैंने यही आंसर में दिया, सिर्फ मैं क्लोज्ड वाला जो है वो लिखना भूल गई हूँ, आप इसको छूटकर लिख लीजिएगा। नाउ <clears throat> अब बताइए बुक स्टोर कैसा है, बुक स्टोर कैसा है, दो ए, एक ही वर्ड है ना, अलग अलग है ना, तो ये ओपन है। एक्सरे कैसा है, हाइफनेटेड। क्लोज अप कैसा है, हाइफनेटेड। डोर बेल कैसा है, क्लोज्ड। फैट फ्री क्या है बताइए, फैट फ्री क्या है, ये भी ओपन है। क्लासरूम क्या है, ये क्लोज्ड है। ओके, अब इनको ना आप अपने आप करके देखना। Now words that tell us what a person is doing are called verbs. वो वर्ड्स जो कि ये बताते हैं कि एक व्यक्ति क्या कर रहा है। In the table given below match the verbs in the first column, और इस टेबल के अंदर वर्ब्स को आपको फर्स्ट कॉलम में आपको आंसर के साथ मैच करना है, बताना है। Showing action in the present to verbs in the second column, second column में उनके जो वर्ब्स हैं उनके साथ मैच करना है। Showing action in the past, कि कौन सी वर्ब का एक्शन जो है पास्ट है, पास्ट का मतलब वर्ब की सेकेंड फॉर्म है। Make a sentence with any one form of the verb, और आप किसी भी फॉर्म को लेकर सेंटेंस बना सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है आप प्रेजेंट का ही ले, पास्ट का भी ले सकते हैं, जैसे मैंने पास्ट का लिया। देखिए फाइंड का क्या बनेगा? फाउंड। टू का हो गया ई। मेक का क्या हो जाएगा? थर्ड का हो जाएगा ए, मेड। डिस्कवर का क्या हो जाएगा? एफ, डिस्कवर्ड। टेल का क्या हो जाएगा? सी, टोल्ड। और गिव का क्या हो जाएगा? बी, गेव। अब देखिए पहले का सेंटेंस बनाया ना, नेक्स्ट ये देखिए, she found her gold ring in the kitchen. Okay, she did not find her, uh, gold ring in the kitchen. Okay, she, uh, finds her toy, she did, she found her toy. आप कुछ भी बनाइए। My brother made delicious donuts. The bulb was discovered by Edison. My granny told me a story. My father gave me a gift of gold bangles. Now next आइए, Neem Baba speaks to Amber as if he is a person. Neem Baba देखिए बेटा, अ, बात कर रहे हैं कैसे? मनुष्यों की तरह। तो है तो ये वृक्ष ना, एक नेचुरल ऑब्जेक्ट है ना, इनएनिमेट थिंग है ये, है ना। तो ये बात कर रहे हैं एम्बर से जैसे कि वो कोई व्यक्ति है। This figure of speech is called personification. जैसे मैंने आपको NURTURING NATURE में बताया ना एलिट्रेशन है, वैसे ये दूसरा पोएटिक डिवाइस है जिसे पर्सोनिफिकेशन कहते हैं, मानवीकरण अलंकार। ठीक है, तो यहाँ पर प्रकृति की कोई भी चीज वो मनुष्यों की तरह बात करती है। कोई जानवर भी हो सकते हैं, प्रकृति के अंदर तो जानवर भी आते हैं, है ना। तो कोई भी चीज प्रकृति की जो मनुष्यों की तरह बात करे वहाँ पर्सोनिफिकेशन हो जाता है। Let us look at some more example. The leaves whispered in the wind, पत्तियाँ फुसफुसा रही हैं, विस्पर्ड का मीनिंग होता है speak in a low tone, धीमी आवाज में बोलना। तो पत्तियाँ जो हैं वो फुसफुसा रही हैं, तो फुसफुसाना काम किसका है? मनुष्य का। The flowers danced merrily in the breeze, ठंडी हवा के अंदर फूल खुशी से नाच रही हैं। फूलों को नाचते देखा है कभी आपने? नहीं, फूलों का न-, लहराना ही पोएट उनका नाच करना कहता है। अब देखिए मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल दिए। Trees danced in the wind, तेज हवा में पेड़ नाचते हैं। स्टार्स विंक्ड, नीचे है बेटा ये, विंक्ड का मतलब होता है पलकें झपकना। Winked in the night sky, और तारे जो हैं पलकें झपकते हैं, तारों का पलकें झपकना टिमटिमाना है रात के आसमान में। Sun smiled happily down at us, सूर्य हमारी ओर देखकर मुस्कुरा रहा है। Grey clouds cried drops of rain, और काले रंग का बादल रो रहा है और बारिश की बूंदे बूंदे गिरा रहा है। देखिए सब में मनुष्य जैसी बातें आ गई ना नेचुरल ऑब्जेक्ट में। Now you will have, uh, you will now listen to boy speaking to his mother. आपको जो है एक लड़का अपनी माँ से बात कर रहा है, एज you listen, और आपको जैसा कि आपने सुना है सेलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट। अब आपको ट्रांसक्रिप्ट पढ़नी है पेज नंबर 101 की, तब बताने हैं कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स। नाउ आइए देखते हैं हम।
राहुल और माँ बात कर रहे हैं। राहुल, माँ, have you heard about Peepal Baba? माँ, क्या तुमने पीपल बाबा के बारे में सुना है? Our teacher told us about him today. हमारे टीचर ने आज पीपल बाबा के बारे में बताया। Mother, I have not heard about him. मैंने उनके बारे में नहीं सुना। Who is he and what does he do? वो कौन है और वो क्या करते हैं? Rahul, he plants trees along with his along with his team. वो अपनी पूरी टीम के साथ, बहुत सारे लोगों के साथ में पौधे और वृक्ष लगाते हैं। He also started a movement to plant and save trees. उन्होंने आंदोलन भी चलाया था पौधे लगाने का और वृक्षों की सेव को सेव करने का, सुरक्षा देने का आंदोलन भी चलाया था। मदर, दैट इज वंडरफुल, ये तो अद्भुत है। Where did he get this idea from? उन्हें ये विचार कहाँ से मिला? Rahul, when he was studying in a school in Pune, और जब वो स्कूल, पुणे के स्कूल में, बॉम्बे में पुणे के स्कूल में पढ़ रहे थे तब his English teacher gave him the idea to plant trees. उनके इंग्लिश के टीचर ने उन्हें विचार दिया कि वो पौधे लगाएं। He was just 11 years old. उस समय पीपल बाबा सिर्फ 11 साल के थे। Mother, how did he plant so many trees all over the country as a child? एक बच्चा होने के नाते उन्होंने पूरे देश में इतने पौधे, पेड़ पौधे कैसे लगाए? Rahul, he was born to an army officer's family in Chandigarh, और वे चंडीगढ़ में एक आर्मी ऑफिसर के परिवार में पैदा हुए। And whenever they were moved to a new city, और जब वे लोग एक नए शहर में गए, ही प्लांटेड मोर ट्रीज, वहां उन्होंने बहुत सारे वृक्ष लगाए। Mother, but now did he come to be known as Peepal Baba? लेकिन अब वह पीपल बाबा के नाम से कैसे जाने जाते हैं? Rahul, he used to plant peepal and neem tree. उन्होंने पीपल और नीम के वृक्ष लगाए। As they have many uses, क्योंकि इनके बहुत सारे प्रयोग हैं। फॉर अस, हमारे लिए, and told others to do so, उन्होंने दूसरों से भी कहा इसे करने के लिए। सो इन द बिगनिंग, और इसीलिए शुरुआत में people made fun of him, लोग इनका मजाक उड़ाते थे। बाय कॉलिंग हिम पीपल बाबा, इन्हें पीपल बाबा कहकर बुलाते थे। But he was not bothered, लेकिन वे किसी की चिंता नहीं करते थे। And continue to continue to do his work, और उन्होंने पौधे लगाने का अपना काम जारी रखा। Now everyone calls him by that name lovingly, और अब पीपल बाबा का जो नाम है वो लोग बड़े प्यार से लेते हैं। Mother, he is really done great work, उन्होंने वाकई बड़ा महान काम किया है। We should learn from him, हमें उनसे सीखना चाहिए। एंड प्लांट मोर ट्रीज, और अधिक से अधिक पौधे लगाने चाहिए। अब आइए हम ट्रू फॉल्स करते हैं। देखिए, The mother was surprised to know that Peepal Baba had planted trees all over the country. माँ जो थी हैरान हो गई ये जान करके कि पीपल बाबा ने पूरे देश के अंदर कितने सारे पौधे लगाए हैं। The mother dislike the work being done by Peepal Baba. Mother को बड़ी घृणा हो रही थी, मदर को बड़ा बुरा लग रहा था जो काम पीपल बाबा ने किए। तो पहला वाला बेटा मदर सरप्राइज हुई थी, पीपल बाबा ने पूरे देश में इतने पौधे कैसे लगाए, सही है। और मदर क्या घृणा कर रही थी पीपल बाबा के काम करने से, उन्होंने क्या काम किया, गलत है। The mother wanted to know more about Peepal Baba. Mother और पीपल बाबा के बारे में जानना चाहती थी, सही है ये। The boy decided to take care of trees by listening to Peepal Baba's journey. और लड़के, लड़के ने निर्णय लिया, आ, कि वह पेड़ों की देखभाल करेगा और पीपल बाबा की बातों के, पीपल बाबा की जर्नी से, आ, को सुन करके उसने सोचा कि वह सब पेड़ पौधों की रक्षा करेगा, उनकी केयर करेगा। ये ट्रू है। The boy was worried about what his teacher had told him. लड़का बड़ा चिंतित था कि उसकी टीचर ने क्या बताया, तो ये गलत है। लड़का तो बहुत ज्यादा खुश हुआ था। Let us speak now. Collect dry leaves of four different trees. अलग-अलग पौधों, पेड़ों की चार अलग-अलग पत्तियाँ इकट्ठी करें आपके जो आसपास हैं। Make one card as given below. जैसे देखिए यहाँ पे एक कार्ड बनाया ना नीम की पत्ती का, वैसे बनाना है आपको। On top draw the shape of the leaves looking at the dry leaf, और शेप बनाइए ड्राई लीफ की एंड कलर इट, उसे कलर कीजिए। Inside the card write the name of the tree plant the leaf is taken from, और कार्ड के अंदर आपने नाम लिखना है कौन से पेड़ या पौधे की पत्ती आपने ली है, from one end of its uses, और उसके यूज भी लिखिए। उसके बाद बेटा आपको now speak about the whole process of making the card in front of the class. Class को बताना है आपने कैसे कार्ड बनाया कि first of all I, uh, took a piece of card, I, uh, took a piece of card, uh, um, thick paper, uh, and then I cut it in a rectangular shape. मैंने उसे रेक्टेंगुलर शेप में काटा and then I pasted the tree, uh, the leaf of the peepal tree, and I draw the outline and color it, and then I wrote the name inside the card and its uses. इस तरह लिखना है, ये मैंने दिया नहीं है, आप लिख सकते हैं अपने आप। Ask your classmates to identify the leaf and tell one of its uses. अपने क्लासमेट से कहिए कि जो पत्ती आपने चिपकाई है उसके बारे में बताएँ, उसके यूज बताएँ। After the answer open the card and share what you have written. और जब वो बता चुके ना, तब आप कार्ड को खोलिए और उनके सामने रखिए और उनने और आपने क्या लिखा है। देखिए मैंने यहाँ पर ना इस टाइप से दिया, आप कैसे बना सकते हैं। देखिए बेटा ये ऊपर जो है ना, मैं बता देती हूँ आपको, तुलसी है और इसकी ये सीड्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप इन पत्तियों को, कोई भी पत्ती आप यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं, ऐसा कलर देखकर कर सकते हैं। मैंने इसीलिए लगाई है ताकि आप इसको देखकर कलर करें और ब्यूटीफुल कार्ड बनाएँ, ठीक है। तो आप बना सकते हैं बेटा। नाउ Let us write. You have read about Neem Baba, आपने नीम बाबा के बारे में पढ़ा है and learned many things about the neem tree, और बहुत सारी बातें सीखी हैं नीम ट्री के बारे में। Look at the trees in your neighbourhood, अपने पड़ोस में कोई पेड़ देखें and write a paragraph about any one tree that you like, और किसी एक वृक्ष के बारे में आप पैराग्राफ लिखिए जो आपको अच्छा लगता है। वेयर इट इज, ये कहाँ पर है, सड़क के किनारे है, पार्क में है, कहाँ है। हाउ इट लुक्स, ये कैसा लगता है, उसकी बड़ी ट्री की हाइट बताइए, पेड़ का तना बताइए, पत्तियाँ बताइए, फूल बताइए। वाई यू लाइक इट, आप इसे क्यों पसंद करते हैं, उसकी शेड ऐसी है क्योंकि उसके अंदर दवाइयों वाली प्रॉपर्टीज हैं, गुण हैं, बहुत छाया देता है, सुंदर है, और इसका टाइटल आपको देना है। देखिए गॉड्स बेनियन ट्री, भगवान का बेनियन ट्री, वट वृक्ष जिसे कहते हैं हिंदी में ना। देखा है आपने वट वृक्ष, मैंने नीचे पिक्चर दी है, देखिए। There is a park in my neighbourhood, यहाँ पे डी कर लेंगे बेटा थोड़ा, देखिए मेरे पड़ोस में एक पार्क है। There stands a wonderful banyan tree, उसके अंदर एक बहुत अद्भुत बैनियन ट्री है, वट वृक्ष है। It has a towering height, इसकी बहुत ऊंचाई है। The tree trunk is thick, पेड़ का तना मोटा है। Its leaves are broad and bright, इसकी पत्तियाँ चौड़ी चमकीली हैं। इट गिव्स अ शेल्टर, और ये हमें आश्रय देता है इन समर डेज, गर्मियों के दिनों में। Its flower are small and red in colour, इसके फूल छोटे हैं, लाल रंग के हैं। They attract birds and insects, और ये आकर्षित करता है पक्षियों को और छोटे छोटे कीड़ों को। I like the tree for its shade, मुझे ये पेड़ क्यों पसंद है, क्योंकि ये छाया देता है। It provides peace in the park, और ये पार्क के अंदर क्या देता है, शांति देता है। I read book under the tree, मैं पेड़ के नीचे किताब पढ़ता हूँ, पढ़ती हूँ। The children swing from its aerial roots, ये देखिए एरियल रूट्स ये रहा, यहाँ आप देख सकते हैं ना, ये लटक रही हैं, बच्चे इन्हें पकड़ पकड़ करके ना, ये एरियल रूट्स हैं। देखिए यहाँ से ये जाती हैं और नीचे जमीन में जाती हैं और फिर दोबारा ऊपर की तरफ आती हैं, इसमें पत्तियाँ निकलती हैं। ये एरियल रूट्स हैं। The banyan tree is a symbol of, जो बेनियन ट्री है वो सिंबल किसका है, शांति का और आराम का। ओके, तो ये एरियल ट्री के बारे में है। Now let us explore. When people from Persia came to India, जब पर्शिया के लोग भारत आए and saw that common tree of their country was freely growing here, और उन्होंने देखा कि उनके यहाँ का जो कॉमन ट्री है ना, वो यहाँ पर बड़ी ही फ्रीली, बहुत आजादी से उग रहा है। They started calling the tree आजाद दरख्तें, उन्होंने इसको आजाद दरख्तें कहना शुरू कर दिया हिंदी में। So the scientific name of neem is Latin became Azadirachta indica. तो इसीलिए साइंटिफिक नेम इसका क्या रखा गया नीम का लैटिन में, Azadirachta indica. Okay, neem has different names in Indian languages, भारतीय भाषाओं में नीम के अलग अलग नाम है। Discuss with your teacher and find out which language these names belong to और इंडियन लैंग्वेजेस में आपको पता करना है कि कौन सा नाम कौन सी भाषा को बिलोंग करता है। देखिए मैं बताती हूँ आपको। नाउ इंडियन नेम है, देखिए आप, निम्ब हिंदी में कहते हैं, निम पंजाबी में कहते हैं, और लिम्बा कोंकणी भाषा में, और उसके बाद में निम्बोरी गुजराती में, निम्बा मॉन्ड, निम्बा मॉन्ड मराठी में, निम्बे कन्नड़ा में और निम्मो तमिल में कहते हैं नीम ट्री को। कितने खूबसूरत नाम है, रख लीजिए आप अपने अपने नाम ये। Now yes my dear young friends, और ये हो गई question answer and complete exercise. और थैंक्स फॉर वॉचिंग। और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको, मैं बार बार कहती हूँ मेरा चैनल न्यू है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि मेरा चैनल ग्रो हो जाएगा और मुझे आगे आ, जो है आ, और फ़ायदा होगा। तो ये फ़ायदा आप अच्छे से समझते हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एंड नेक्स्ट वीडियो तक के लिए good luck and good bye.